नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS academy में। आज का डेट है 21st of September 2022 and daily के current affairs के हमारे sources Assam Tribune and other national release यहाँ पर होंगे, जिसका pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लगा दिया जाएगा। आप प्लीज़ वहाँ पर डायरेक्टली जाकर डाउनलोड भी इसको कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी एक पर्टिकुलर टॉपिक से आपको कॉपी पेस्ट करके अपने नोट्स में उसको उतारना है तो आप वो भी कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं। Assam Tribune से सबसे पहला यहाँ पे न्यूज़ है, outrage for not being granted ST status. Now पहले बतला देना चाहता हूँ, ये न्यूज़ हमने 4-5 महीने भी पहले भी कवर किए हैं, अभी फिर से आपको पास ये कवर कर रहा हूँ। The reason being ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। नाउ क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि आपको पता होना चाहिए that recently union cabinet ने 12 कम्युनिटीज़ को ST status दिया है और ये कम्युनिटीज़ जो है हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु एंड कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। और वहीं पर अगर आप असम के लोगों को वादा करके अगर इनको ST status नहीं दोगे तो क्या कैसा चलेगा, ठीक है? क्योंकि 2014 का अगर इलेक्शन प्रॉमिस देख लीजिएगा, प्रेजेंट गवर्नमेंट का यही था that Chutia, Matak, Moran, Koch Rajbongshi, Tai Ahom और टी ट्राइब्स, इन लोगों को ST status देने की बात की गई थी, राइट? बट अभी तक ये लॉन्ग पेंडिंग डिमांड अभी तक पूरा नहीं किया गया है, इसीलिए अदर पार्ट्स ऑफ असम में बेसिकली इस टाइप के हमें प्रोटेस्ट देखने को मिल रहे हैं, है ना? तो just remember these things that हाँ, किनको वादा किया गया है इनका नाम याद कर लेना, है ना? Next, climate change altering Indian monsoon. Presently जो स्टडीज किए गए उससे यह पता चला है that climate change के कारण इंडियन मानसून में जो है ना हमें शिफ्ट देखने को मिल रहा है। That is monsoon में जो है फ्लक्चुएशंस देखने को आ रहा है। मानसून मतलब क्या होता है? सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड, जिसके कारण अलग अलग समय में अलग अलग जगह बारिश होती है। जैसे साउथ वेस्ट मानसून अगर देख लोगे, उससे इंडिया को मैक्सिमम रेनफॉल 85% ऑफ the rainfall जो है उसी से आती है, और बाकी 15% ऑफ the rainfall जो है वो नॉर्थ ईस्ट मानसून से आती है, या फिर जिसको हम लोग रिट्रीटिंग मानसून भी कहते हैं। अभी क्या हो रहा है दैट हमें फ्लक्चुएशंस देखने को मिल रहा है इन मानसून्स में, that is long dry periods देखने को मिल रहे हैं, और हैवी रेन भी अगर हो रहा है तो वो ज़्यादा नहीं हो रहा है, शॉर्ट स्पेल्स का ही हो रहा है, और जहां हो रहा है इतना हो जा रहा है दैट पूरा बाढ़ ले आ रहा है। नाउ ये हो क्यों रहा है पता है? क्योंकि लो प्रेशर में और डिप्रेशन जोन में हमें शिफ्टिंग देखने को मिल रहा है। इसी के कारण रिसेंटली हमें मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान जैसे रीजन्स में बहुत एक्सेसिव रेनफॉल देखने को मिला है, और ऑफकोर्स कुछ पार्ट ऑफ महाराष्ट्र में भी।
In fact different other areas are there, जैसे वेस्ट बंगाल, झारखंड, बिहार, यहाँ पे तो मतलब नॉर्मल रेनफॉल भी नहीं हुआ है। देखो कहीं पर रेनफॉल हो रहा है इतना ज़्यादा हो जा रहा है, कहीं पर नहीं हो रहा है तो बिल्कुल ही नहीं हो रहा है, है ना। और इसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है पता है? बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है। क्रॉप्स के ऊपर पेस्ट का अटैक्स देखने को मिल रहा है। ओवरऑल एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी बहुत हद तक गिर गई है। इनफैक्ट वाटर स्कारसिटी अगर देख लीजिएगा बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। डिजास्टर्स और डिजीज़ भी जो है ये बढ़े ही जा रहे हैं ना। यह होता क्यों है रेनफॉल में? देखो क्या हो रहा है ना, दैट से फॉर एग्जांपल आपको पता, इतना तो आपने ज्योग्राफी में शायद क्लासेस में पढ़े ही होंगे, that land और वाटर में लैंड सबसे जल्दी गर्म होता है, सबसे जल्दी ठंडा होता है। क्यों? क्योंकि लैंड का स्पेसिफिक हीट जो है वो कम होता है एज कंपेयर टू वाटर। अब अगर लैंड जल्दी गर्म हो रहा है, सोचो सुबह के टाइम में लैंड बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, तो यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा, है ना, और वहीं पर रिस्पेक्टिवली इस रीजन में हाई प्रेशर क्रिएट होगा, तो high pressure to low pressure wind बहता है। अब वही तो यहाँ पर भी हो रहा है, ये लैंड मास है, लैंड के ऊपर लो प्रेशर क्रिएट हुआ, रिस्पेक्टिवली ओशन के ऊपर हाई प्रेशर क्रिएट हुआ, विंड कहाँ से कहाँ बहेगा, high pressure to low pressure, है ना, जिसके कारण ओवरऑल हमें इस type of basically intensified rainfalls देखने को हमें मिल रहे हैं। Global registry of fossil fuel, climate campaigners ने लॉन्च किया है दुनिया का पहला रजिस्ट्री फॉसिल फ्यूल रिजर्व्स का, उसके प्रोडक्शंस का और एमिशंस का। इनफैक्ट इसको खोजने के लिए आपको अल जजीरा से यह न्यूज लाया जा रहा है आपके सामने। Global registry of fossil fuel पहला लार्ज स्केल पब्लिक डेटाबेस है जिसके तहत ट्रैक किया जाएगा दैट कितना फ्यूल रिजर्व एग्जिस्ट करता है, कितना उसका प्रोडक्शन किया जा रहा है और कितना एमिशन किया जा रहा है। इनफैक्ट एक non for profit think tank है जिसका नाम है कार्बन ट्रैकर, ठीक है, वही रिसर्च करती है regarding the energy transition effect on financial market. Global energy monitor जो कि ट्रैक करती है range of global energy product, तो इन्होंने दोनों ने मिलकर जॉइंटली डेवलप किया है इस रजिस्ट्री को। इनफैक्ट ऐसा माना जा रहा है दैट इस ये रजिस्ट्री जो है ना वेरियस ग्रुप्स, वेरियस गवर्नमेंट्स को एम्पावर करेगा, क्योंकि अब डेटा जो है बहुत रॉ डेटा मिलेगा सरकार को, दुनिया को रॉ डेटा मिलेगा दैट किस रीजन में फॉसिल फ्यूल्स का स्टोरेज ज़्यादा है, किस रीजन में एक्सट्रैक्शन ज़्यादा हो रहा है, किस रीजन में फॉसिल फ्यूल्स के कारण एमिशन ज़्यादा हो रहा है, है ना। और ये जो पूरा इन्वेंट्री होने वाला है इसमें डेटा हम आपको देखने को मिलेंगे from more than 550,000 oil, gas and coal fields, जो क्या 89 कंट्रीज में सिचुएटेड है, जो क्या कवर करती है 75% ऑफ ग्लोबल प्रोडक्शन। इस रजिस्ट्री के मुताबिक it will be much easier to include expected future emissions into the analysis. जी हाँ, यही तो है ना, अगर आपको पता चल जाए दैट अभी कितना एमिशन हो रहा है, पास्ट में कितना एमिशन हो रहा था, तो उस रेट से आप एक्स्ट्रापोलेट कर सकते हैं that future में किस रेट ऑफ डेवलपमेंट होगा। जैसे हम पता होना चाहिए दैट आपको दैट 2050 तक कहीं ना कहीं हमारा टारगेट है दैट हाँ we will become developed country more और लेस, ठीक है। तो डेवलप्ड कंट्रीज होगा तो ऑफकोर्स एमिशंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो उसी के हिसाब से बेसिकली एनालिसिस प्रेजेंट किया जाएगा इसके through. Next, CICA, that is Conference on Interaction and Confidence Building Measures in Asia. Kazakhstan ने इनवाइट किया है इंडियन पीएम को इस समिट में। सीका, इसको फाउंड किया गया था 1999 को। ये एक मल्टी नेशनल फोरम है वेरियस कंट्रीज का, एंड इंडिया भी इसमें एक वन ऑफ the member है। इनफैक्ट 27 इसमें मेंबर्स है। नाउ ये फोरम का मेन एम क्या है पता है? कोऑपरेशन को बिल्डअप करना, मल्टीलेटरल अप्रोचेस के रिलेटेड बात करना, जिससे ओवरऑल इन सारे 27 मेंबर नेशंस के बीच जो है at least peace, security related aspect और एशिया में कैसे स्टेबिलिटी प्रिवेल करे वो चीज़ हो सकता है। मैं आपको इसके मेंबर्स, अच्छा मेंबर्स नहीं है अभी दिखाया, चल कोई बात नहीं। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स इसके थ्रू बनाया जा रहा है, that is economic, environmental, human, उसके बाद वेरियस नए चैलेंजेस आते हैं ह्यूमन, जैसे आप cyber security is a very new challenge, military aspect, तो इन सारे सेक्टर्स में बेसिकली बात किया जाता है, ठीक है। इनफैक्ट अगर इसके आप मेंबर्स आपको देखने हैं तो आप प्लीज़ थोड़ा मेहनत कर लो यार, गूगलिंग थोड़ा कर लो, पता चल जाएगा सब कुछ, है ना। स्वच्छ सुजल प्रदेश बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इस जो न्यूज़ है ना, इसको मैं 10-15 स्टार दे दूंगा, क्योंकि मुझे पता नहीं, मेरा दिल बोल रहा है that this is going to come in any of the paper that you are going to give, and APSC में तो आने का बहुत ज़्यादा चांस है। स्वच्छ सुजल प्रदेश, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को इंडिया का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश सर्टिफिकेशन मिल गया बाय जल शक्ति मिनिस्ट्री। इनफैक्ट ये सर्टिफिकेशन जो है, जब भी कोई भी रीजन को प्रोवाइड किया जाता है, इंश्योर किया जाता है that in तीन चीज़ों में वो पूरा है, that is safe and secure drinking water supply, जो क्या कहा जा रहा है अंडमान एंड निकोबार में हर विलेज तक पहुंच गया है। Open defecation free plus status मिला हुआ है, और अवेयरनेस है regarding the cleanliness and convergence of various schemes, and हर एक विलेजेस जो है अंडमान निकोबार में they have received हर घर जल सर्टिफिकेशन, ठीक है। Next, Indian Swachhata league, Indian Premier League के बारे में सुना है? आईपीएल <laughs> क्या होता है पता है ना? तो वैसे ही स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 के तहत इंडियन स्वच्छता लीग को जारी किया गया है, जिसके तहत मोबिलाइज किया जा रहा है 500,000 यूथ, मतलब अराउंड 5 लाख यूथ्स को मोबिलाइज किया जा रहा है और सेलिब्रेट किया जा रहा है दैट कैसे सिटीज़ को क्लीन किया जा सके, कैसे उनको ग्रीन और गार्बेज फ्री बनाया जा सके। तो ओवरऑल इंडियन स्वच्छता लीग का काम ही यही है that cities को हमें गार्बेज फ्री बनाना है। ग्रे और black water management, grey water पता है क्या होता है? जैसे आप वॉशिंग मशीन को यूज़ कर रहे हैं ना, तो वो पानी फेंक दे रहे हो ना, आपने बर्तन मला तो वो पानी फेंक दिया, तो that is grey water, ठीक है। ब्लैक वाटर क्या होगा, जो आप जो पॉटी करते हो वो वाला पानी को ब्लैक वाटर कहते हैं, है ना। सो इसके तहत इंडियन स्वच्छता लीग के तहत ग्रे वाटर ब्लैक वाटर को मैनेजमेंट किया जाएगा हर एक सिटीज़ में, है ना, अदर देन those cities जो कि अमृत में कवर्ड है, क्योंकि अमृत के अंडर तो ये सब खैर किया ही जाएगा, राइट। यही नहीं, इंडियन स्वच्छता लीग के तहत मेक किया जाएगा हर एक urban local bodies open defecation free status जिससे इनका हो सके, और साथ ही साथ वैसे रीजन जहां पे पॉपुलेशन लेस देन 1 लाख है वहां पर भी open defecation free plus plus status achieve किया जा सके। टाइमलाइन अगर देख लीजिएगा तो ओवर 5 years from 2021 to 2026 यह चीज़ इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिसका नोडल मिनिस्ट्री होने वाला है ministry of housing and urban affairs, ठीक है। अच्छा देखो, वही मैं सोच रहा था दैट कि सीका का कहीं ना कहीं तो मैंने ये इंप्लीमेंट लगाया था, तो देखो ये मेंबर नेशंस जो है ना, ये सारे मेंबर नेशंस है, ठीक है, समझ जाओ, है ना। थोड़ा याद करो और देख लेना कौन कौन नहीं है, जैसे म्यांमार इधर नहीं है, नेपाल, भूटान, ये सब नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा मोड़ा चीज याद होना चाहिए। Next, MBED mechanism stands for market based economic dispatch mechanism. Now आपको पता होना चाहिए that ministry of power जो है मेक श्योर करना चाह रही है दैट हमारा देश जो है one nation one grid one frequency one price, इस फ्रेमवर्क के तहत चले, जिससे जम्मू कश्मीर में जितना इलेक्ट्रिसिटी का चार्ज लिया जा रहा है बिहार में उतना ही इलेक्ट्रिसिटी का चार्ज हो, त्रिपुरा में उतना ही इलेक्ट्रिसिटी का चार्ज हो, केरला में उतना ही इलेक्ट्रिसिटी का चार्ज हो। इसीलिए यह market based economic dispatch mechanism को इंश्योर करेगा that entire annual electricity consumption जो है इसको ऑपरेट किया जाएगा using central market operator. Currently India follow करता है एक डिसेंट्रलाइज्ड पावर प्रोक्योरमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। Now overall इस MBED mechanism का बेनिफिट क्या है? यह हेल्प करेगा in reducing power purchase cost, यही नहीं प्रोवाइड करेगा ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी और प्रमोट करेगा रिन्यूएबल एनर्जी का यूजेजेस, ठीक है। इश्यूज भी इसमें कुछ कुछ है, जैसे it may lead to loss of autonomy of states. क्यों? क्योंकि अगर पावर देख लोगे ये तो कंकरेंट सब्जेक्ट में लाई कर रहा है ना, मतलब जो डिस्ट्रीब्यूशन एंड सप्लाई जो है ना पावर का टू रूरल एंड अर्बन, वो स्टेट के ऊपर निर्भर कर रहा है। बट ये कानून लाकर तो कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट का जो दबदबा है इस रीजन में बढ़ जाएगा, तो कोई भी चाहेगा क्या अपना ऑटोनॉमी लूज करना? आप खुद सोचो ना। यही नहीं, it will make discoms entirely dependent on centralised mechanism. Discoms जो कि स्टेट में स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट्स आपको जो ये पावर मिलता है, ये कौन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज ही तो कर देती है ना, उसी को तो कहते हैं discoms, distribution companies, discoms, distribution companies, ठीक है, वही तो करती है, तो उनका भी ऑटोनॉमी लॉस हो जाएगा। नेक्स्ट, इंडिया बैन कर रहा है on broken rice export. Broken rice मतलब समझो, एक राइस होता है ऐसा, ठीक है, ये पूरा राइस हुआ, एक हुआ ब्रोकन राइस मतलब आधा टूटा हुआ राइस, है ना, उसको बैन कर दिया गया है इंडिया ने एक्सपोर्ट, ठीक है। इनफैक्ट 20% ड्यूटी लगा दिया on export of various grades of rice except basmati, क्योंकि बासमती से अगेन बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं सरकार को, है ना, तो अगेन ठीक है। Now reason क्या है भाई, ठीक है बासमती को बैन नहीं कर रहे हो, इस ब्रोकन राइस को बैन कर दे रहे हो भाई, क्या रीजन है? सो देखो रीजंस अच्छे से पढ़ना। There has been lower rice production, आपको पता है क्यों? The main reason being अभी जो आपका यूक्रेन रशिया का वॉर चल रहा है वो तो है ही, बट साथ ही साथ रेनफॉल भी तो डेफिशिएंट हो रहा है ना, फूड इन I mean बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन है। इनफैक्ट यही जो ब्रोकन राइसेस को है ना, इनको इथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, है ना। सो क्यों ना हम लोग उसमें इसको इस्तेमाल करें। ब्रोकन राइस को पोल्ट्री फीड के तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। ये जो मुर्गियाँ नहीं होती है पक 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 पक, तो वो वाली मुर्गियाँ <laughs> है ना, तो वो भी खाती है ना राइस, तो उनके लिए अगेन उनको तो बासमती चावल नहीं दे दीजिएगा ना जी, है ना, तो उनके लिए भी ये इस्तेमाल किया जाता है ना। कुछ कुछ डेटा हम लोग देख लेते हैं और ये डेटा कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हर एक डेटा को दिमाग में फिट कर लीजिएगा, ये रटने का जरूरत नहीं है। देखो इंडिया जो है ना वो दुनिया का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है राइस का। In fact 41% of total rice export जो वर्ल्ड में होता है इन 2021, है ना, वो बहुत ज़्यादा है, मतलब एक्सट्रीमली ज़्यादा है। In fact it is larger than the next 4 exporter nations, जो क्या Thailand, Vietnam, Pakistan, United States, अगर मिलाकर भी देख लीजिएगा उससे भी ज़्यादा इंडिया एक्सपोर्ट करती है ना। सवाल होता है इंडिया के ब्रोकन राइस को कौन खरीदता है भाई? China, Senegal, Vietnam, Djibouti, Indonesia, ये सब कोई जो है हमारे इंडियन ब्रोकन राइस को इंपोर्ट करते हैं अपने देश में, है ना। अगेन वो किस लिए इंपोर्ट करते हैं? यही चीज़ें, या तो इथेनॉल ब्लेंड करने के लिए या तो पोल्ट्री को खाने के लिए, इसी टाइप की चीज़ें को। ऑफकोर्स वहाँ चाइना अपने इंसान को तो नहीं खिलाएगा ना जी, है ना। तो प्रीवियसली अगर इन मई देख लीजिएगा, इंडिया ने बैन भी किया था वीट के एक्सपोर्ट पे, ये आपको पता ही है। तो खैर जब इंडिया रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है तभी ये सब बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, है ना। टॉप 10 राइस प्रोड्यूसिंग कंट्रीज अगर दुनिया में देख लीजिएगा, ये प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है, एक्सपोर्टिंग कंट्रीज नहीं है। यहाँ पे कंफ्यूज मत कीजिए दैट आपने तो सर आपने तो अभी बोला that exporting India करता है, यहाँ पे चाइना आप दिखा रहे हो। अरे भाई ये प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है, ठीक है। तो ये देखिए साउथ एशिया में कंट्रीज भरे पड़े हुए हैं, है ना, राइस के प्रोडक्शन में। Next, PM Pranam scheme. Pranam stands for promotion of alternate nutrients for agriculture management Yojana. इसको प्लान किया गया है जिससे रिड्यूस किया जा सके use of chemical fertilizers by incentivising states.
मतलब समझ रहे हो, पीएम प्रणाम स्कीम कहते हैं। देखो नाम से ये पूरा अगर नाम पढ़ लोगे ना, alternate nutrient for agriculture management योजना, मतलब ऑल्टरनेट न्यूट्रिएंट मतलब क्या, अभी क्या न्यूट्रिएंट यूज किया जा रहा है, फर्टिलाइजर्स, उसका यूजेज को रिड्यूस करना है। और इसको कैसे करोगे, स्टेट्स को इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा, है ना। ना इस स्कीम के कुछ कुछ फीचर देख लेते हैं। देखो इसके पहले ही समझ लो दैट इसके लिए कोई अलग सा बजट नहीं बना है, नहीं नहीं ऐसा कोई बजट नहीं बना है। तो वही बोला गया, scheme will not have a separate budget and इसको फाइनेंस किया जाएगा by saving of the existing fertilizer subsidy. सोचो कोई ऐसा राज्य है जिसने अच्छे से सेव किया है, राइट, तो उनको फिर ये पैसे दे दिए जाएंगे, ठीक है। 50% ऑफ सब्सिडी सेविंग जो है वो पास ऑन किया जाएगा as a grant to the state that saves the money. जो सेव करेगा ऑन फर्टिलाइजर डिस्ट्रीब्यूशन उसको ये पैसे दिए जाएंगे, जिसमें उन पैसों में भी 70% जो ग्रांट है ना उसको प्रोवाइड किया जाएगा under the scheme and it can be used for asset creation. Asset creation बोले तो ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट या फिर विलेज लेवल में कोई ऑल्टरनेट फर्टिलाइजर रिलेटेड अगर एसेट क्रिएशन करना हो तो आप कर सकते हो, राइट। 30% ऑफ ग्रांट जो है वो दिया, it can be used for incentivizing farmers, panchayats, farmer producer organisation, in fact self help group भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो ये लोग कहीं ना कहीं इनको इंसेंटिवाइज किया जाएगा जिससे ये फर्टिलाइजर्स के यूजेजेस को रिड्यूस कर सके और इसके रिलेटेड अवेयरनेस को जनरेट कर सके। क्योंकि देखो अगर अवेयरनेस जनरेट होगा तो ही सब कुछ होगा। अब लोगों को पता ही नहीं है, फार्मर्स को पता ही नहीं इसके बारे में, राइट। बहुत सारे टेक्निक्स है जैसे जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग देख लो, है ना, तो ये सब भी तो आराम से इंप्लीमेंट किया ही जा सकता है ना। फर्टिलाइजर्स का अगर स्टेटस देख लोगे यूज और उसके सब सब्सिडी के रिलेटेड, तो देखो टोटल जो रिक्वायरमेंट है ना, चार फर्टिलाइजर्स के सबसे ज्यादा होते हैं। एक होता है यूरिया, एक होता है डाई अमोनियम फॉस्फेट, एक होता है म्यूरेट ऑफ पोटाश और NPKS, that is nitrogen phosphorus and potassium, ठीक है। अब ये सारे जो फर्टिलाइजर्स है ना, इनका यूटिलाइजेशन अगर देख लोगे 2017-18 से 2021-22 तक इंक्रीज हुआ है by 21%। In fact subsidy burden जो है ऑन केमिकल फर्टिलाइजर वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है that it will increase to 2.25 lakh crore in the year 2022-23, जो क्या अगेन प्रीवियस ईयर के फिगर से लेकिन 39% हायर है। खरीफ सीजन में जो है nearly half of the year का प्रोडक्शन जो है तो है फूड ग्रेन का होता है। 1/3 ऑफ पल्सेस खरीफ सीजन में प्रोड्यूस किए जाता है, 2/3 ऑफ ऑयल सीड्स खरीफ सीजन में प्रोड्यूस किए जाता है। तो आप खुद सोचो ना, अगर इतना ज्यादा प्रोडक्शन एक ही सीजन में किया जाता है तो साइजेबल अमाउंट ऑफ फर्टिलाइजर जो है खरीफ सीजन में ही ना ज्यादा इस्तेमाल किया जाता होगा। तो अगर आपको कल को एक स्टेटमेंट बना के मैं क्वेश्चन दे दूं that fertilisers का इस्तेमाल जो है रबी सीजन में सबसे ज्यादा किया जाता है as compare to kharif season, will that be correct और wrong? That will be wrong, ठीक है। सो देखो यही है, ये तो बेसिकली डायअमोनियम फॉस्फेट, यूरिया, उसके बाद NPKS, ये सब का प्रोपोर्शन दिखाया है दैट कैसे बढ़ा है। देखो इसका भी यूजेजेस बढ़ा है, इसका भी यूजेजेस बढ़ा है, इसका भी यूजेजेस बढ़ा है और इसका भी यूजेजेस बढ़ा ही है, है ना।
Next, liveliness of fingerprint, UIDAI ने इंट्रोड्यूस किया एक नया security layer Aadhaar enable payment system को रिलेटेड, जिससे फेक फिंगरप्रिंट्स या फिर फ्रॉडलेंट जो मनी विड्रॉ के केसेस आए थे वो सब कुछ चले जाएंगे। Now liveliness of fingerprint ये क्या है भैया? देखो फिंगरप्रिंट तो समझ जाओगे ना, ये एक बायोमेट्रिक की चीज है, है ना। अब फिंगरप्रिंट जो है ना, क्या होता था ना, बहुत समय फेक फिंगरप्रिंट, जैसे कोई एक सोचो आप मेरा फिंगरप्रिंट कोई उसका एक फेक फिंगर बना दिया और एकदम उसमें भी वैसे ही फिंगरप्रिंट्स दे दिए जैसे मेरे फिंगरप्रिंट्स में, तो वो तो फेक हो गया ना। अब उसको लगा के आप पैसे निकाल सकते हो, तो यार ये तो फिर मतलब एकदम प्राइवेसी का हनन हो रहा है लिटरली, ठीक है। सो इसलिए लाइवली डिटेक्शन इन बायोमेट्रिक्स जो है ये क्या है, एक एबिलिटी है एक सिस्टम का, एक कंप्यूटराइज सिस्टम रहेगा जो कि डिटेक्ट करेगा that fingerprint या फिर फेस, मतलब कोई भी बायोमेट्रिक फॉर that matter, क्या वो रियल है या फेक है। रियल मतलब लाइव पर्सन का है या कोई फेक बॉडीली पार्ट का जो डुप्लीकेट बॉडी पार्ट बना के यूज किया जा रहा है। फिंगरप्रिंट लाइवलीनेस डिटेक्शन जो है दो एक्टिविटीज के थ्रू किया जाएगा। एक तो सॉफ्टवेयर, ये तो आपको पता ही है, जिसमें image quality based, skin deformation based, fusion based, ये सब देखे जाता है। एक हार्डवेयर भी बेस्ड रहेगा, जैसे visual based, skin distortion, blood pressure. मतलब टेक्निकली आपको एक डिवाइस दिया जाएगा, उस डिवाइस में आप अपने हाथ को प्रॉपरली जब टच करोगे तो उसमें ब्लड प्रेशर, स्किन डिस्टॉर्शन, वो सब सारे फैक्टर्स को कंसिडर करके ही अल्टीमेटली यह फिंगरप्रिंट लाइवलीनेस डिटेक्शन को अंजाम दिया जाएगा। And this is a very good technique that is being discovered. And मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है that this is also very very important. Aadhaar related question past में भी सिविल सर्विस में पूछे गए, अभी भी पूछने के बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी, अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। AEPS, Aadhaar enabled payment system, जो क्या National Payment Corporation of India के द्वारा किया जा रहा है। ये एक बैंक लेड मॉडल है जो क्या अलाउ करता है online interoperable financial inclusion transactions, कहां पर? पॉइंट ऑफ सर्विस मशीन, जैसे माइक्रो ATMs में, through business correspondents of any bank. In fact Aadhaar enabled payment system जो है अलाउ करता है 6 टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन। एक है cash deposit, cash withdrawal, balance inquiry, mini statement, Aadhaar to Aadhaar fund transfer, authentication and Bhim Aadhaar pay. Next, Ambedkar circuit के बारे में यहां पे न्यूज था। टूरिज्म सर्किट, जैसे आपने सुना होगा ना रामायण सर्किट, उसमें क्या है, भगवान राम जी से जो जो प्लेसेस जुड़े हुए हैं ना, उसको एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाया गया है। वैसे ही Bhimrao Ambedkar ji के रिलेटेड जो भी प्लेसेस थे उन सबको टूरिज्म सर्किट्स के थ्रू कन्वर्ट किया जा रहा है और इसको बोला जा रहा है Panchtirth. 5 key sites associated with B R Ambedkar ji, Doctor B R Ambedkar to be very specific. इसको अंबेडकर सर्किट भी बोला जा रहा है। कहा जा रहा है यह इंप्रूव करेगा कनेक्टिविटी तो इंप्रूव करेगा ही, साथ ही साथ टूरिज्म को भी इंप्रूव करेगा और डॉक्टर BR Ambedkar को एज अ ब्रांड दुनिया के सामने प्रेजेंट करेगा। कौन कौन से रीजन है? दिल्ली, मध्य प्रदेश का रीजन है, मुंबई का रीजन है, महाराष्ट्र का रीजन है, इनफैक्ट एक लंदन का भी रीजन है। Of course that can not be directly connected though. या सो हम लोगों ने जो भी डिस्कस किया उसके रिलेटेड एमसीक्यू देख लेते हैं। सबसे पहले कल का एमसीक्यू डिस्कस करते हैं जिसमें दो क्वेश्चंस पूछे गए थे। सबसे पहले नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन के रिलेटेड पूछा गया था। दो स्टेटमेंट दिए गए थे जिसमें दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही थे, इसलिए C will be the correct answer in this. दूसरा वाला जो था terrorist organisation at global level, जी हाँ, United Nations Security Council 1267 committee is the correct answer. So yes, correct sequence is CA, जिसमें सब लोगों ने सही आंसर दिया है। ठीक है, वेरी गुड। आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का क्वेश्चन सबको आंसर दो। इंडिया का फर्स्ट स्वच्छ सुजल प्रदेश सर्टिफिकेशन इनमें से किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी को मिला है? गोवा, लक्षद्वीप, त्रिपुरा या फिर अंडमान एंड निकोबार। दूसरा, consider the following statement. Broken rice in India is used as poultry feed, ethanol building etcetera. दूसरा, China, Senegal, Vietnam, Djibouti and Indonesia are the biggest importers of India's broken rice. नीचे चार कमेंट्स ऑप्शंस दिए गए, 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 not 2। नीचे एक कोई सही है, नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिखिएगा। Will be waiting for your answer to come up. This was all about the discussion for today's class guys. Will be meeting in next class. Till then, bye bye, take care and thank you. Thank you for listening to the whole video. Thank you very much.